अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, आपने सुना ही होगा कि इस समय shihabhai एक बहुत ही नेक काम पर निकले हैं और वो केरला के marllappuram शहर से बिलोंग करते हैं और इस समय वो तकरीबन काफ़ी दूर निकलते हुए वो गुजरात में मुंडासा शहर की तरफ हैं। तो दोस्तों, मुंडासा शहर की तरफ हैं, लेकिन लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह की अफवाहें फैलाते हैं कि राजस्थान है कि पाकिस्तान पहुंचने वाले हैं, यहाँ पहुंचने वाले हैं कि वहाँ पहुंचने वाले हैं, कि पाकिस्तान ने ये कहा कि उसने ये कहा, तरह तरह की दुनिया भर की चर्चाएं कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसे फ्रॉड अफवाहों से बचें। वो जहाँ भी हैं, जैसे भी हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से और खुदा के रहमो करम से बहुत ही नेक अंदाज में वो अपना सफ़र कायम कर रहे हैं। ना ही उनके पैर में कोई दिक्कत है, ना ही कोई स्वास्थ्य में परेशानी है। वो एक बहुत ही बेहतरीन नूरानी माहौल में अपना कदम खुदा की राह में बढ़ा रहे हैं, जिससे उनके साथ अकीदतमंदों की संख्या भी बढ़ती है, क्योंकि जहाँ जहाँ वो पहुँचते हैं वहीं इस्तकबाल के लिए लोग उनके सामने आ जाते हैं। लेकिन दोस्तों, उनकी मोहब्बत ही ऐसी है यार कि क्या किया जाए। उन्होंने इतने नेक काम को अंजाम दिया है कि उनको पूरी दुनिया सलाम कर रही है। और सलाम भी क्यों ना करें, क्योंकि यार काम ही कुछ ऐसा है। भाई, साढ़े आठ हज़ार से ऊपर का पैदल सफ़र करना कोई मजाक बात तो है नहीं। वही उन्होंने राह खुदा में उन्होंने तकरीबन अपना जो भी लगेगा तकरीबन उनको एक साल वो राह खुदा में गुजरेगा उनका। जब राह खुदा में गुजरेगा तो उनकी दिन और रात एक इबादत में लिखी जाएगी। जब इबादत में लिखी जाएगी तो खुदा भी ऐसे नेक बंदों से बहुत खुश होता है, क्यों कि उन, उनका काम, उनका अंदाज, उनकी अदा बेहद पसंद है दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों मेरा कहना है कि सभी लोग उनकी सपोर्ट करें, और सपोर्ट तो यार कर ही रहे हैं, सभी लोग सपोर्ट तो कर ही रहे हैं और उनको दिल से सैल्यूट भी कर रहे हैं और लोग उनके लिए दुआएं भी कर रहे हैं। और मेरी भी सभी लोगों से गुजारिश है और अपील है कि उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करें, जिससे उनके रास्ते में जो मुश्किलात आएँ उनको अल्लाह तबारक ताला जल्द से जल्द निजात अता फरमाए और उनको कहीं भी परेशानियों का सामना करना ना पड़े। तो दोस्तों, आज मैं गाड़ी में हूँ और मैं कहीं ट्रेवल्स पर गया हुआ था, तो इसलिए मैंने सोचा आज shihab भाई के बारे में आपको यहीं से कुछ बताऊं। तो आप देख रहे होंगे दोस्तों, पसीना किस तरीके से पसीना आ रहा है। दोस्तों, गर्मी इतनी हो रही है कि अभी थोड़ी देर पहले <clears throat> बारिश हुई थी, तो बारिश से अब बारिश पड़ने के बाद मौसम ठंडा भी हुआ, लेकिन अब मौसम गर्म हो गया, तो गर्मी बहुत हो रही है। तो दोस्तों, मेरी तो खुसूसन गुजारिश उनसे यही है कि वो एक अपने मुकाम पर बहुत ही कुशल पूर्वक और एक नए अंदाज के साथ, एक नए जोश के साथ उनका सफ़र कामयाब हो। और अल्लाह से दुआ है कि उनके हर मुश्किलात को आसान अता फरमा और उनकी मंजिल आसान अता फरमा। दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है कि उनके लिए दुआएं करें, दुआओं की आपसे दरख्वास्त है। और दोस्तों, आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि वो गुजरात के बड़ोदरा शहर से निकलकर बुडासा शहर की तरफ उनकी फ़िलहाल अपडेट है कि वो बुडासा शहर की तरफ चल रहे हैं। और दोस्तों, एक चीज़ और बतलाऊं, वो इस समय दिन में आराम फरमा रहे हैं और रात को सफ़र अब वो ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि थोड़े दिन में उनको परेशानी का सामना करना भी पड़ रहा था और थोड़ी गर्मी भी ज़्यादा हो जाती है। अब रात का सफ़र है, रात के सफ़र में वो आराम से चले जाते हैं और उनको कोई गर्मी वगैरह और ज़्यादा ट्रैफिक भी नहीं होता, इधर ज़्यादा भीड़ भी नहीं हो पाती। लेकिन जो दोस्तों कहा ना कि मोहब्बत उनकी मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत ही ऐसी है कि लोग अगर वो रात को दो बजे निकलें तो रात के दो बजे भी पब्लिक उनके स्वागत के लिए तैयार मिलती है। तो दोस्तों, उनके अकीदतमंद भी दुनिया में हो चुके हैं और उनकी प्रशंसाएं तारीफ़ काबिल है। प्रशंसा क्यों ना हो यार, काम ही तारीफ़ काबिल है भाई। तो अल्लाह तबारक ताला उनके साथ साथ हमें और तुम्हें सबके हिदायत अता फरमाए कि सब हाजी बने, नमाजी बने। और दोस्तों हाँ, एक खुसूसन अपील आपसे, वो अपील यह है कि हम कितने नादान हैं। हम अपने घरों में सोते रहते हैं और नमाज के लिए दो कदम मस्जिद नहीं जा सकते। ऐसे बहुत से लोग हैं और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनकी एक वक्त की नमाज कज़ा भी नहीं होती, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी हैं जो केवल जुमा जुमा ही पढ़ते हैं। कुछ तो ऐसे भी हैं दोस्तों जुमा भी नहीं पढ़ पाते। तो सबसे मेरी गुजारिश है कि सब नमाज की अपनी पाबंदियाँ करें और नमाज पढ़ें, पंच वक्ता नमाजी बने और अल्लाह से दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी जल्द से जल्द हज नसीब अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।